Hello students, welcome to Simplify Civils. आज का टॉपिक है हमारा कि प्लेसेस इन न्यूज़ कौन-कौन सी हैं पिछले एक साल की, और वो INDIA के रिस्पेक्ट में हम इस वीडियो में इस टॉपिक को देखेंगे। एक एक करके देखते हैं कौन-कौन सी न्यूज़ बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड रही पिछले एक साल में। सबसे पहला है यहाँ पर नदाबेत। ये जो जगह है स्टूडेंट्स, ये जगह पहली बात तो कहाँ लोकेटेड है वो देखिए। ये लोकेटेड है रन ऑफ कच्छ में, गुजरात रीजन में। अब ये आपका गुजरात का मैप है। गुजरात के मैप में देखिए यहाँ पर ये लोकेटेड है। और ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि INDIA पाकिस्तान के बॉर्डर के व्यूइंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, व्यू पॉइंट ऑफ व्यू से इस पर्टिकुलर जगह को लॉन्च किया गया है। तो ये INDIA पाकिस्तान बॉर्डर एरिया पर बिल्कुल ये जगह लोकेटेड है। अगली लोकेशन है स्टूडेंट्स ईरामटी दिबालू नाम की जगह। ये विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में है स्टूडेंट्स। तो ये लोकेशन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। और ये क्यों फेमस हुई है जगह? ये फेमस हुई है for its rare red sand dunes. और रिसेंटली इसको क्या बनाया गया है? इसको डिक्लेयर किया गया है national geological heritage monument site. तो देखिए इस तरीके से रेड सैंड ड्यून्स हैं यहाँ पर, और ये नाम आपको याद रखना है ईरामटी दिबालू। ओके स्टूडेंट्स, अगली जो पर्टिकुलर लोकेशन है वो है मेकेदातु। ये जो लोकेशन है ये क्या है? ये एक पर्टिकुलर डैम कंस्ट्रक्शन हो रहा है और कर्नाटका में ये पर्टिकुलर लोकेशन है। ऐसा डैम क्यों कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है? क्योंकि वाटर की जो शॉर्टेज की प्रॉब्लम है बेंगलुरु में, उसको फुलफिल किया जा सके। तो अब डेफिनेटली ये किसी रिवर पे होगा, तो ये कौन सी रिवर पर है ये डैम? देखिए स्टूडेंट्स, दो रिवर आ रही हैं। एक तरफ तो ये रिवर है अर्कावती रिवर और दूसरी है कावेरी। तो इन दोनों रिवर्स के जो कॉन्फ्लुएंस है, इस कॉन्फ्लुएंस पर ये पर्टिकुलर डैम कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है। क्लियर? इनफैक्ट ये ट्रिब्यूटरी है, uh, अर्कावती जो है ट्रिब्यूटरी है कावेरी की। ये आप लोकेशन देख सकते हैं यहाँ पर कि तमिलनाडु और कर्नाटका के बिल्कुल कर्नाटका की तरफ, बॉर्डर, तमिलनाडु बॉर्डर से बिल्कुल क्लोज लगा हुआ कर्नाटका की तरफ ये पर्टिकुलर डैम कंस्ट्रक्शन हो रहा है। एंड इट विल इंश्योर कि ये 400 मेगावाट जो पावर है जनरेट करे एंड अल्टीमेटली ड्रिंकिंग वाटर की प्रॉब्लम को सॉल्व करे। डन। नेक्स्ट लोकेशन है स्टूडेंट्स चिसुमले डेमचुक रोड। ये जो रोड है स्टूडेंट्स ये क्यों, अ, इंपॉर्टेंट है? क्योंकि अपने आप में ये वर्ल्ड्स हाईएस्ट मोटरेबल रोड बन गई है एंड डेफिनेटली फिर ये कहाँ होगी? लद्दाख रीजन में होगी। क्लियर? तो ये देखिए इस तरीके से ये पर्टिकुलर रोड के लिए लिखा भी गया है कि बी आर ओ जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है वो वेलकम करती है हाईएस्ट मोटरेबल पास, और ये पर्टिकुलर जो पास है ये उमलिंग ला पास है और लद्दाख में आप कह सकते हैं कि ये पर्टिकुलर रोड प्रेजेंट है। नेक्स्ट पर्टिकुलर टॉपिक है स्टूडेंट्स पैंगोंगसो लेक। ये आपने न्यूज़ में बहुत बार सुनी होगी। अगेन लद्दाख में रिलेट, uh, जो है ये पर्टिकुलर लेक लोकेटेड है स्टूडेंट्स। अपने आप में ये टेंशन की एक बहुत बड़ी, uh, जो है एक प्रॉब्लम बन गई है INDIA और चाइना के डिस्प्यूट के बीच में।
इसमें अगर इसकी लोकेशन का बताऊं तो लोकेशन तो मैंने आपको बता दी, लेकिन इसमें कुछ बातें हैं जो आपको समझने की है। देखिए 2020 में भी और उसके बाद भी कुछ स्टैंड ऑफ हुए हैं जो चाइना और INDIA के बीच में हुए हैं। तो इस पर्टिकुलर पेंगोंग त्सो लेक को हम कह सकते हैं कि ये चाइना रीजन में भी है और INDIA में भी है। दो अक्साई चिन के रीजन को INDIA अपना मानता है, लेकिन अभी प्रेजेंटली ये कंट्रोल करा जा रहा है बाय दी चाइना। चाइना और INDIA के बीच में जो लाइन है जिसे हम बोलते हैं line of actual control L A C, कहने को तो वो एल ए सी जो है वो आठ फिंगर, आठवीं फिंगर तक होनी चाहिए। एक्चुअली फिंगर्स क्या हैं, ये पहाड़ियां हैं स्टूडेंट्स, और इन पहाड़ियों को नाम दिया गया है और फिगर, फिंगर वन से लेकर फिंगर एट तक इन पहाड़ियों को नाम दिया गया है, जिसमें एल ए सी वैसे तो INDIA के अंदर आना चाहिए, आठों के आठों फिंगर्स INDIA के अंदर आना चाहिए, L A C eighth finger के अप्रॉक्सीमेट है, लेकिन चाइना आगे बढ़ते बढ़ते फिंगर फोर और फिंगर फाइव की पहाड़ियों के बीच तक आ गया है और ये जो पूरा रीजन बीच का बन रहा है ये कैसा हो गया, अब डिस्प्यूटेड रीजन हो गया है। क्लियर? इस चीज़ को इस डायग्राम में, दूसरे डायग्राम में हम और ध्यान से देख सकते हैं कि फिंगर फोर तक यहाँ पर अब धीरे-धीरे एक्सटेंड कर लिया है चाइना ने अपनी बाउंड्री को, और इनफैक्ट और भी आगे बढ़ने की कोशिश कर रही है। तो ये पेंगोंग त्सो लेक इसलिए फेमस है, इसलिए इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि अब ये रिसेंट टाइम्स में बहुत बड़ा एक टेंशन का इशू INDIA और चाइना के बीच में है। वो बात दूसरी है कि यहाँ पर मूवीज़ की भी शूटिंग बहुत हो चुकी है, बहुत ही फेमस मूवीज़ की शूटिंग हो चुकी है। अब स्टूडेंट्स जब हम स्टैंड ऑफ की बात कर रहे हैं INDIA चाइना के, तो देखिए कुछ चीज़ें और हैं जो हमें पता होनी चाहिए। INDIA अपने आप में क्या बना रहा है, अपने आप में INDIA ने एक बहुत अच्छी रोड कंस्ट्रक्ट करी है, दौलत बेग ओल्डी रोड। ये पैरेलल टू एल ए सी है, ये रेड लाइन जो है ये एल ए सी को बताता है। अब इसमें क्या होता है कि मानसरोवर जाने के लिए ये पर्टिकुलर रोड का कंस्ट्रक्शन है और कुछ जो स्टैंड ऑफ हुए थे, जैसे गलवान वैली का स्टैंड ऑफ हुआ था, जहां पर हमें पता है कि बहुत से जवान हमारे शहीद हुए, तो ये वो लोकेशन है गलवान वैली की, देखिए। और इसके साथ साथ जो कुछ लोकेशंस और थी जो बहुत ज़्यादा न्यूज़ में थी, उसमें एक दबरुक, हॉट स्प्रिंग, ठीक है। तो ये ऐसे लोकेशंस हैं जो आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि यूपीएससी का काम करता है कभी-कभी नॉर्थ टू साउथ या ईस्ट टू वेस्ट लोकेशंस को लगाने के लिए भी दे देता है। क्लियर? बाकी न्यूज़ आप पढ़ चुके होंगे, मैंने एक बार शॉर्ट में इसके बारे में बता दिया है। अगली जो साइट है स्टूडेंट्स वो है राखी गढ़ी साइट। अब ये राखी गढ़ी साइट बहुत फेमस साइट है, हड़प्पा साइट है। रिसेंटली, अ, हम कह सकते हैं मतलब रिसेंट टाइम्स में ही इसका एक्सकवेशन हुआ है। और ये क्यों न्यूज़ में है स्टूडेंट्स, क्योंकि ये अपने आप में world's largest museum Harappan culture का बन चुका है। इसकी लोकेशन याद रखनी है, हिसार हरियाणा में इसकी लोकेशन है। क्योंकि हम राखी गढ़ी साइट की लोकेशन को देख रहे हैं तो इसके साथ साथ मैं चाहूँगा आप बाकी लोकेशंस जो, अ, हड़प्पा सिविलाइजेशन की जो स-, अ, और लोकेशंस हैं उसको भी ध्यान में रखिए। सबसे पहला मोहनजोदारो जो पाकिस्तान में है, हड़प्पा पाकिस्तान में है प्रेजेंटली, लेकिन धोलावीरा और लोथल ये दो साइट हैं जो गुजरात में प्रेजेंट हैं। अ, कालीबंगन ये राजस्थान में है। और अब इनकी लोकेशंस क्योंकि आपको पता लग गई हैं तो आपके लिए ईजी होगा कोई क्वेश्चन अगर मैप बेस्ड इस पर्टिकुलर साइट्स के बारे में पूछा जाएगा तो।
लोथल के बारे में हम डिस्कस कर ही रहे थे, तो लोथल क्या है, किस लिए फेमस है, अपने आप में ये बहुत बड़ा ओल्डेस्ट, अ, डॉकयार्ड बोला जाता है इसको। और रिसेंटली डेफिनेटली गुजरात में इसकी लोकेशन है जो मैंने आपको दिखा दी है। अ, रिसेंटली क्या किया गया है, इस, इसको नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स यहाँ पर कंस्ट्रक्शन किया गया है, जिसकी वजह से ये न्यूज़ में है। तो ये भी अपने आप में क्या है, एक, अ, एक्सकवेटेड साइट है जो अपने आप में ओल्डेस्ट डॉकयार्ड, अ, जो है वर्ल्ड का माना जाता है। इसमें इस तरह से रिवर बह रही है और ये यहाँ पर जो, अ, रीजन है ये डॉकयार्ड है, यहाँ पर शिप्स आती थी इधर की तरफ से। जैसे मान लीजिए नदी बह रही है तो यहाँ से ये मूव करते हुए शिप्स यहाँ तक आती थी और यहाँ पर हम बोला जाता है कि ये शिप्स जो हैं रुकती होंगी, ठीक है। नेक्स्ट साइट है स्टूडेंट्स खानगुई मंगसूर, या जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करें। देखिए ये लोकेशन कहाँ पर है, उखरुल डिस्ट्रिक्ट में है, मणिपुर में। ये क्या है अपने आप में, ये नेचुरल लाइमस्टोन्स के केव्स हैं। तो mark the, uh, word, natural limestone के केव्स हैं। और यहाँ पे बहुत सारी बैट्स की पॉपुलेशन थी, पर अब वो प्रेजेंटली धीरे-धीरे टूरिस्ट, अ, फ्रेंडली बनाने के लिए यहाँ पर बैट्स की पॉपुलेशन को कम भी किया गया है। इस तरीके की ये केव्स हैं। इंपॉर्टेंट है यहाँ की लोकेशन, लोकेशन बता रहा हूँ मैं मणिपुर की है, ठीक है। अब केव से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आता है तो ये एक इंपॉर्टेंट करंट अफेयर का टॉपिक हो गया। बाकी केव्स आप ऑलरेडी अपने आर्ट एंड कल्चर में पढ़ते हैं। नेक्स्ट है आइलैंड। एक ये आइलैंड कौन सा है, चार चिनार आइलैंड। अब देखिए स्टूडेंट, चिनार का ना पेड़ होता है, तो चिनारी जो होते हैं वो ट्रीज होते हैं, और ये जो ट्रीज होते हैं इनकी मेडिसिनल वैल्यू भी होती है। इसके साथ साथ ये जो ट्रीज होते हैं ये बहुत लंबी लाइफ, लॉन्ग लिव ट्रीज होते हैं। ये कहाँ मिलते हैं, ये आपको, अ, पहाड़ी इलाकों में मिलेंगे, और इसीलिए ये जो पर्टिकुलर आइलैंड है इस नाम से ही जाना जाता है। ये middle of the Dal Lake. Dal Lake कहाँ पर है, श्रीनगर में है। श्रीनगर कहाँ पर है, Jammu and Kashmir union territory में है। तो कोशिश हो रही है स्टूडेंट्स की इस तरीके से ये जो चिनारी ट्रीज हैं वहाँ पर रीग्रो करे जाएं। और देखिए इस तरीके का ये आइलैंड है। ये पूरा जो मैप है ये डल लेक का है। बहुत ही सुंदर जगह है, अगर आपने विजिट नहीं करी है तो डेफिन-, डेफिनेटली अपनी लाइफ टाइम में कभी विजिट करिएगा। और यहाँ पे एक फेमस टेम्पल भी है, this temple is called as Shankaracharya temple, ठीक है। तो ये भी अपना जब भी डल लेक के पास आप घूमने जाते हैं तो ये टेम्पल आप विजिट करते हैं। नेक्स्ट साइट है students Deocha Pachami coal block. Clear? तो ये कोल ब्लॉक है, तो अगेन इसकी लोकेशन, लोकेशन है बीरभूम डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल। तो बीरभूम डिस्ट्रिक्ट वेस्ट बंगाल में ये कोल माइंस हैं। कोल माइंस इसलिए न्यूज़ में थे क्योंकि रिसेंटली बहुत से ट्राइबल्स ने इसमें प्रोटेस्ट किया था कि उनको डिस्प्लेस नहीं किया जाए, और इस तरीके से ये न्यूज़ में था लोकेशन। तो देखिए ये बीरभूम डिस्ट्रिक्ट है और यहाँ पर ये रेड पॉइंट से हमने इसको हाईलाइट किया हुआ है कि ये पर्टिकुलर कोल ब्लॉक वहाँ प्रेजेंट है।
नेक्स्ट है स्टूडेंट्स सिंगालीला नेशनल पार्क। तो ये नेशनल पार्क अभी क्यों न्यूज़ में है? ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि रेड पांडा का यहाँ पर इंट्रोडक्शन हो रहा है। तो ये लोकेशन कहाँ है? पहली बात तो ये दार्जिलिंग वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है। अब देखिए स्टूडेंट्स, एक पर्टिकुलर जूलॉजिकल पार्क है जिसे हम बोलते हैं पद्माजा नायडू हिमालय नेशनल पार्क। ये जूलॉजिकल पार्क, ठीक है ना, नेशनल नहीं है, जूलॉजिकल पार्क है, जू है बेसिकली एक। और इस जू से कोशिश हो रही है कि 20 रेड पांडा को इंट्रोड्यूस किया जाए पास के यहाँ पर नेशनल पार्क में। तो ये दोनों ही, ये पर्टिकुलर जू जो है ये भी दार्जिलिंग में है और ये सिंगालीला नेशनल पार्क भी दार्जिलिंग में है। क्योंकि न्यूज़ में है तो डेफिनेटली इस पर कोई ना कोई, अब अगर नेशनल पार्क से खबर बनती है, क्वेश्चन बनता है, तो इसका नेशनल पार्क का वहाँ पर हो सकता है ऑप्शन में नाम हो। अगला है पर्टिकुलर लोकेशन, वो है काला पानी। ये जो पर्टिकुलर लोकेशन है ये बहुत टाइम से एक टेरिटोरियल डिस्प्यूट का वजह बनी हुई है बिटवीन नेपाल एंड इंडिया। कुछ साल पहले तो नेपाल ने अपना मैप भी चेंज किया था जिसमें काला पानी का जो ये जगह है इसको अपने मैप में दिखाया था, लेकिन इसकी जो लोकेशन है स्टूडेंट्स ये इंडिया के अंदर है और इंडिया के अंदर भी पिथौरागढ़ जो डिस्ट्रिक्ट है उत्तराखंड का, ये देखिए ये उत्तराखंड है, ये उत्तराखंड का मैप में हमने यहाँ पर दिखाया हुआ है उत्तराखंड है। तो उत्तराखंड का जो ये पर्टिकुलर लोकेशन है यहाँ पर जो ट्राई जंक्शन में पड़ता है नेपाल, चाइना और इंडिया में उत्तराखंड के बीच में, ये ऑरेंज से मैंने यहाँ पे दिखाया हुआ है इस पर्टिकुलर फोटोग्राफ में, ये जो रीजन है ये काला पानी का रीजन बनता है स्टूडेंट। इसमें तीन लोकेशंस हैं स्टूडेंट्स। एक तो है लेपुलेख पास, तो ये पास है यहाँ से इंडिया से चाइना जाने के लिए। लिम्पादुरिया नाम की एक जगह है और एक ये काला पानी नाम से ही जो जगह है, ये रही लोकेशन इसकी। पहली बात तो नॉर्थ टू साउथ इन लोकेशंस को देख लीजिए या ईस्ट टू वेस्ट इन लोकेशंस को देख लीजिए। उसके अलावा इसका जो पर्टिकुलर जो डिस्प्यूट है उसका जो ओरिजिन है मैं बता देता हूँ। सबसे पहली बात तो एक ट्रिटी थी जिस ट्रिटी का नाम है सुगौली ट्रिटी। अब ये जो ट्रिटी थी स्टूडेंट्स ये 1816 की ट्रिटी है और ये ईस्ट इंडिया कंपनी और जो वहाँ के राजा रहे होंगे गुरु गजराज मिश्रा जी, उनके बीच में ये ट्रिटी होती है। और ये एंग्लो नेपालीज वॉर जो होती है 1814 से लेकर के 1816 की, उसके बाद ये ट्रिटी होती है जिसमें नेपाल की बाउंड्री को रीड्रॉ करा जाता है और बहुत से रीजन्स जो होते हैं वो इंडिया में आ जाते हैं। क्लियर? क्योंकि ईस्ट इंडिया कंपनी वहाँ पर जीत जाती है ऑब्वियसली वो लड़ाई। अल्टीमेटली यहाँ पर जो काली रिवर है, काली रिवर के ओरिजिन पर, काली रिवर का ओरिजिन कहाँ से हो रहा है उसके ऊपर ये डिसीजन होता है। लेकिन काली रिवर का ओरिजिन क्या है अब ये डिस्प्यूट हो गया। तो इंडिया के हिसाब से काली रिवर का ओरिजिन क्या है उसमें ये सारी जगह इंडिया के पार्ट है, नेपाल के हिसाब से ऐसा नहीं है, इसलिए ये पूरा का पूरा कंटेंशन का इशू बना हुआ है।
अगला टॉपिक है पंबन ब्रिज। अब ये जो पंबन आइलैंड है ये कहाँ है? देखिए स्टूडेंट्स, इस पर्टिकुलर मैप में आपको दिखेगा यहाँ पर, ये जो पर्टिकुलर जगह है यहाँ पर जो मैप में दिख रहा है आपको, ये है पंबन नाम का आइलैंड। पंबन नाम का जो आइलैंड है ये कहाँ प्रेजेंट है? ये तमिलनाडु में प्रेजेंट है। और जो ब्रिज है ये इसी पंबन आइलैंड को, अब मान लीजिए ये INDIA है तो INDIA में इस जगह मान लीजिए बिल्कुल कोने में यहाँ पंबन आइलैंड है, तो INDIA के मेनलैंड को पंबन आइलैंड से कनेक्ट करने के लिए ये इस तरीके का ब्रिज है और इसे बोलते हैं इंडियाज, इनफैक्ट न्यूज़ में इसलिए क्योंकि यहाँ पर ये फर्स्ट वर्टिकल सी ब्रिज बनाया गया है और ये कनेक्ट करता है पंबन आइलैंड को मेनलैंड आइलैंड से। अब पंबन आइलैंड क्यों फेमस है ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आइलैंड इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पर एक धाम है लिटरली, उसे हम बोलते हैं रामेश्वरम टेम्पल। और रामेश्वरम जो टेम्पल है वो बहुत फेमस है, लोग जाते हैं वहाँ पूजा करते हैं। तो क्योंकि ये इतना बड़ा फेमस टेम्पल है इसलिए इस पर्टिकुलर आइलैंड को ये जो है कनेक्शन INDIA से बहुत ज़रूरी है और उसके लिए सी ब्रिज के थ्रू इसको कनेक्ट किया गया है। और ये रेलवे लाइन भी इनफैक्ट यहाँ आप देख सकते हो रेलवे लाइन भी है, ये पुरानी है, ये बिछी हुई है ऑलरेडी। तो पंबन ब्रिज बहुत फेमस है। अब डिस्कशन करते हैं थोड़ा और डिटेल में। देखिए इस लोकेशन को तो आप समझ गए, लेकिन इस पंबन ब्रिज के आगे क्या है? पंबन आइलैंड जो है, ये पंबन आइलैंड के आगे स्टूडेंट्स जो है एक जगह है जिसे हम कहते हैं धनुषकोडी। धनुषकोडी लास्ट पॉइंट है और उसके बाद श्रीलंका आगे आ जाता है, श्रीलंका। और श्रीलंका और धनुषकोडी के बीच में जो पर्टिकुलर ब्रिज है उसे एडम्स ब्रिज कहते हैं। अब ये एडम्स ब्रिज तो नाम अंग्रेजों ने रखा, लेकिन इसको हिंदू माइथोलॉजी में किस नाम से जाना जाता है? राम सेतु के नाम से जाना जाता है, राइट। अब इसके लेफ्ट साइड, ईस्ट या वेस्ट जैसे भी आप बोलें, आपको ऊपर नीचे याद रखना है कौन से जगहें हैं। तो गल्फ ऑफ मनार पंबन के नीचे है और पाक स्ट्रेट जो है ये देखिए ये ऊपर है, क्लियर। इधर रामेश्वरम भी है जो आपको दिख रहा है डायग्राम में, और इधर पाक बे, पाक बे याद रखना है, ये अगेन आइलैंड के ऊपर की लोकेशन है। इस तरीके से इस मैप को थोड़ा सा दिमाग में रख करके जाइए और फिर इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आएगा तो आपका वो सही हो जाएगा। नेक्स्ट टॉपिक है यांगती कुतिन वैली। अब ये वैली कहाँ पर है? ये पिथौरागढ़ उत्तराखंड रीजन में है। ये जो वैली है ये देख सकते हैं आप, ये पर्टिकुलर जो उत्तराखंड का रीजन है उसमें टॉप पर बिल्कुल यहाँ पर ये पर्टिकुलर वैली सिचुएटेड है। मल्टीपल इवेंट्स होते हैं यहाँ ग्लेशियल एडवांसेस के, इसलिए ये न्यूज़ में थी। तो बस इतना पता होना चाहिए कि ये उत्तराखंड में है। डन। नेक्स्ट है students Lukha river. Lukha river कहाँ है? ये मेघालय में है और ये ईस्ट जयंतिया हिल्स की तरफ है। पर्टिकुलरली ये जो रिवर है स्टूडेंट्स, ये बहुत आ, मतलब कह सकते हैं कि ये न्यूज़ में रही है। ये इनफैक्ट अब से दो साल पहले भी न्यूज़ में रही है क्योंकि ये ब्लू टर्न कर गई थी, ठीक है। और जो ब्लू टर्न कर गई थी इसमें पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया था, इसकी वजह से ये ब्लू टर्न कर गई थी सीमेंट प्लांट्स की वजह से।
तो अगर ये आपसे मैं पूछूं कि इसको पानी कहाँ से मिलता है, तो वो दूसरी रिवर से इसको पानी मिलता है, that is Lunar river, right. और ये अपने पॉल्यूशन की वजह से बहुत न्यूज़ में थी। तो अब रिसेंटली क्या हुआ है कि फाइटो रेमेडिएशन मेथड के थ्रू इस रिवर को डिटॉक्सीफाई करने की कोशिश है। अब इसमें क्वेश्चन आता है सर ये फाइटो रेमेडिएशन क्या होता है? देखो जो टॉक्सिन्स होते हैं उनको रिमूव करने के लिए प्लांट्स की जब सहायता ली जाएगी तो phyto word is for plants. Plants की यहाँ पर सहायता ली जा रही है कि जो, जो भी टॉक्सिन है पानी में प्रेजेंट उसको दूर किया जाए। डन। अब इसमें कुछ टर्म्स हैं स्टूडेंट्स जो आपको पता होने चाहिए, जैसे कि मैंने ये तो बता ही दिया मैंने फाइटो रेमेडिएशन। फाइटो रेमेडिएशन में भी कुछ टर्म्स होते हैं, जैसे कि पहला आएगा फाइटो स्टेबलाइजेशन। अब फाइटो स्टेबलाइजेशन का मतलब है जो भी कंटेमिनेंट्स हैं उसको हम रिड्यूस करें और प्लांट्स उसको क्या करेगा, एब्जॉर्ब करके रखेगा और फाइनली वाटर बॉडी को क्लीन करेगा। जैसे फाइटो डिग्रेडेशन, प्लांट्स जो हैं उन ऑर्गेनिक कंटेमिनेंट्स को क्या करेगा, तोड़ देगा। डिग्रेडेशन मतलब तोड़ देना। एक्सट्रैक्शन, एक्सट्रैक्शन का मतलब है वो जो कंटेमिनेंट्स हैं वो सॉइल से निकल करके, रिवर सॉइल से निकल करके प्लांट्स टिश्यूज के अंदर आ जाएंगे, तो एक्सट्रैक्ट कर लिया प्लांट्स ने, ठीक है। ये फाइटो वॉलेटाइजेशन, वॉलेटाइल हो जाना मतलब उड़ जाना, तो भाप बन करके उड़ जाएंगे पॉल्यूटेंट्स, इसे हम बोलते हैं फाइटो वॉलेटाइजेशन। ऐसे कुछ टर्म्स हैं, इसका आप देखिए इस टॉपिक को आपने फाइटो रेमेडिएशन के टॉपिक पर अगर क्वेश्चन आया तो अपने आप में ये कहाँ से रिलेटेड हो गया, आपने पढ़ा कहीं और किसी और कंटेक्स्ट में, लेकिन उस क्वेश्चन का आंसर फिर भी आप दे पाते हो। तो एग्जाम में भी ऐसे ही होता है, हम कोई चीज़ कहीं पढ़ते हैं लेकिन उसका एप्लीकेशन जब एग्जाम में क्वेश्चन करने बैठते हैं तो कहीं और से उसका एप्लीकेशन लगता है और फिर वो टॉपिक हमें आ जाता है। तो हमेशा चीज़ों को रिलेट करके पढ़ना चाहिए स्टूडेंट्स, लिंक करके पढ़ना चाहिए। अगला है प्लेसेस इन न्यूज़ में, अ, भोगदोई रिवर, ये जैसे भी प्रोनाउंस करें आप इसको, ये जो पर्टिकुलर रिवर है स्टूडेंट्स ये कहाँ प्रेजेंट है, ये नागालैंड और आसाम आप कह सकते हैं इन दोनों के थ्रू ये फ्लो करती है। तो मैं इसकी लोकेशन यहाँ पे दिखा देता हूँ, इस जगह है अप्रॉक्सीमेटली। तो ये आसाम और नागालैंड की तरफ ये रिवर है जो फ्लो करती है। अब ये न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि यहाँ पर अनकंट्रोल्ड कोल माइनिंग एक्टिविटीज़ हुई हैं नागालैंड में और इसके डिस्चार्ज की वजह से जो फॉरेस्ट वगैरह हैं, रिवर वगैरह हैं, वो डिटोरेट हुए हैं। तो ये तो हो गई न्यूज़। बाकी अपने आप में ये कहाँ लोकेटेड है स्टूडेंट्स, ये जो रिवर है ये south bank of the tributary of the mighty Brahmaputra. तो ब्रह्मपुत्रा की अपने आप में ये एक ट्रिब्यूटरी हो जाती है और इसका ओरिजिन कहाँ से है, ओरिजिन है मोकोकचोंग हिल्स, जो नॉर्थ हिल्स हैं नागालैंड के। तो मैंने तीन चार चीज़ें आपको बता दी इसके बारे में। पहली बात तो रीजनिंग ये न्यूज़ में है क्यों, दूसरा फ्लो कहाँ कर रही है, कौन सी स्टेट के थ्रू, तीसरा इसकी पर्टिकुलर किसकी ट्रिब्यूटरी है ये, डन, ये भी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और इसका ओरिजिन। ये सारी चीज़ें अब आपको इस रिवर के रिस्पेक्ट में पता लग गई हैं। तो अब क्वेश्चन आएगा तो I hope इस क्वेश्चन में अगर कोई ऐसे रिलेटेड चीज़ पूछेगा तो आपको वो आंसर आता होगा।
नेक्स्ट एग्जाम्पल आप देखिए, नेक्स्ट न्यूज़ में जो प्लेस रही है वो है कमेंग रिवर। अब ये भी एक रिवर है, रिवर की लोकेशन ध्यान से देख लो, ये मैं मार्क कर रहा हूँ, ये रही रिवर की लोकेशन, ठीक है। तो अपने आप में कहाँ है ये? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। ये मैप किसका है? ये अरुणाचल प्रदेश का है। ट्रिब्यूटरी किसकी है? ब्रह्मपुत्रा की है। न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि अभी रिसेंटली क्या हुआ है, यहाँ पर 600 मेगावाट का हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट प्लांट लगाया गया है। इसी से रिलेटेड अब यूपीएससी क्या कर सकता है, बाकी जो अरुणाचल में जो रिवर्स हैं उनके रिस्पेक्ट में वो आपसे क्वेश्चन बना सकता है। तो इस मैप में ये चीज़ें दी हुई हैं, सुबनसिरी है, इधर ब्रह्मपुत्रा आ रही है, ये इधर दिबांग है, इधर लोहित है, तो ये रिवर्स का आपको थोड़ा सा मैप पता होना चाहिए। बाकी ये जो रीजन है पर्टिकुलरली तीरप और चांगलांग, ये रीजन्स आपकी थोड़ा सा जो है मिलिटेंट एक्टिविटीज़ के लिए भी यहाँ पर इनफेमस हैं। नेक्स्ट स्टूडेंट जो न्यूज़ है वो है तेराई एलिफेंट रिजर्व से रिलेटेड। दुधवा जो उत्तर प्रदेश में दुधवा जो जगह है, डिस्ट्रिक्ट है, उसमें वहाँ ये पाया जाएगा, ये पर्टिकुलर तेराई एलिफेंट रिजर्व घोषित किया गया है। इनफैक्ट इसका अप्रूवल मिल गया है, एलिफेंट जो रिजर्व है उसका अप्रूवल एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री ने दे दिया है अंडर प्रोजेक्ट एलिफेंट। और ये अपने आप में हेल्प करेगा ट्रांस बाउंड्री माइग्रेशन में एलिफेंट पॉपुलेशन को इधर से उधर। तो ये कहाँ आ रहा है बेसिकली, ये नियर दुधवा जो जगह है वहाँ और पीलीभीत जो टाइगर रिजर्व है उस रीजन में ये तेराई एलिफेंट रिजर्व होगा। अब स्टूडेंट्स उत्तर प्रदेश में कितने जो पर्टिकुलर एलिफेंट रिजर्व्स हैं वो कितने हैं? तो देखिए दो एलिफेंट रिजर्व्स हैं जो उत्तर प्रदेश में हैं। एक अपने आप में Uttar Pradesh elephant reserve first है और ये अब हो गया सेकंड। डन। नेक्स्ट है शिवालिक एलिफेंट रिजर्व, ये कहाँ लोकेटेड है? तो ये है उत्तराखंड में। तो ये न्यूज़ में इसलिए था स्टूडेंट्स क्योंकि अभी रिसेंटली हुआ क्या था कि एयरपोर्ट जो है देहरादून का उसको एक्सपेंड करने की बात थी। तो गवर्नमेंट ने नोटिफिकेशन दी थी कि ये जो पर्टिकुलर शिवालिक एलिफेंट रिजर्व है उसके पोर्शन जो है यूज़ होंगे यहाँ पर और उसको हम जो है एलिफेंट रिजर्व से अब कैटेगरी से हटा देंगे। तो ऐसे तो फिर उसमें केस वेस चलता है और बहुत सारी इसमें जो है न्यूज़ है, लेकिन अल्टीमेटली हुआ ये है कि गवर्नमेंट ने अपना स्टेप को पीछे ले लिया है और उत्तराखंड गवर्नमेंट ने अपना बोला कि जो डिसीजन था डी नोटिफिकेशन का उसको हमने इनवैलिडेट कर दिया है। तो अब अपने आप में ये एलिफेंट रिजर्व आज भी है, कल भी था और गवर्नमेंट के हिसाब से आगे भी रहेगा। डन। अगला जो टॉपिक है वो है रामगढ़ विषधारी सेंचुरी। अब ये स्टूडेंट्स कहाँ लोकेटेड है, अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो वो है राजस्थान। राजस्थान को अपने आप में फोर्थ टाइगर रिजर्व मिल जाता है, राजस्थान को फोर्थ टाइगर रिजर्व मिल जाता है और ये इसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी नोटिफाई कर दिया गया है and as a tiger reserve as well. अब इसमें आपको पता होना चाहिए अगर ये फोर्थ है तो बाकी तीन कौन से हैं। बाकी तीन में सबसे पहला है एक तो सरिस्का टाइगर रिजर्व, दूसरा है रणथंभौर नेशनल पार्क और तीसरा है मुकुंदरा हिल्स टाइगर रिजर्व। तो ये आपको याद रखने हैं स्टूडेंट्स, तीन नाम। और फोर्थ कौन सा हो गया? फोर्थ देखिए ये लोकेशन यहाँ पर है, that is Ramgarh Vishdhari tiger reserve. ठीक है, तो ये चार नाम मैंने आपको बता दिए, ये राजस्थान में लोकेटेड हैं। इसके साथ साथ राजस्थान में एक और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात आती है न्यूज़ में, और वो है Tal Chhapar black buck sanctuary. Recently हुआ क्या कि इसको राजस्थान हाई कोर्ट ने ऑर्डर दिया कि जो कंप्लीट प्रोहिबिशन है on any kind of action to reduce the wild life sanctuary area, ये बिल्कुल गलत है और इसमें बिल्कुल कुछ किसी भी तरीके से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के एरिया को रिड्यूस करा नहीं जाएगा। किस लिए फेमस है ये? ब्लैक बक के लिए फेमस है। ब्लैक बक अपने आप में ही बहुत न्यूज़ में रहा है पिछले दस सालों में, ठीक है ना। तो वो एक्टर्स का जो रिलेशन है वो तुम लोगों को ऑलरेडी पता है। अब आ जाते हैं राजस्थान के मैप के ऊपर। राजस्थान के मैप पे जो अलग-अलग और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं वो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखो ये ताल चप्पर तो ये रहा। फाइनली मैंने आपको सरिस्का और रणथंभौर भी पीछे डायग्राम में दिखा दिया है। भरतपुर और क्योलादेव ये भी इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं। और एक इधर धारा और गजनेर, इधर माउंट आबू, रामसागर, तो इनकी लोकेशंस देख लीजिए। अगर आप राजस्थान किसी सिविल सर्विसेज जो है स्टेट सिविल सर्विसेज की तैयारी भी कर रहे हैं तो भी आप उसको इस पर्टिकुलर नॉलेज को आप वहाँ पर यूज़ कर पाएंगे। राजस्थान की बात हो और फिर नेशनल पार्क्स की बात हो, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात हो और मध्य प्रदेश की बात नहीं हो तो ऐसा नहीं हो सकता। मध्य प्रदेश में जो है बारह नेशनल पार्क्स हैं स्टूडेंट्स, नाइन नेशनल पार्क्स हैं अंडमान एंड निकोबार में। तो ये इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और यहाँ पर कुछ जो चीज़ें हैं, जो मतलब अगर नेशनल पार्क पे क्वेश्चन आता है ना तो कोई ना कोई एक नेशनल पार्क मध्य प्रदेश से ज़रूर उठाया जाएगा ऑप्शंस में। तो मैं चाहता हूँ एटलीस्ट इनकी लोकेशंस भी आप देख लीजिए जल्दी से। पहला तो ये कुओ, कूनो पालपुर सेंचुरी, ये पहला है। इसके नीचे आ जाएगा माधव नेशनल पार्क, देन नीचे राइट में जाएंगे तो पन्ना है, उसके नीचे बांधवगढ़, देन लाइन से है आपके Omkareshwar to the towards the west, east में है कान्हा और बीच में है सतपुरा और सतपुरा के नीचे है पेंच। तो पचमढ़ी भी इधर है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो इधर क्या है कि ये सतपुरा और पेंच, ये जो ऑप्शंस हैं, या कान्हा है या ओमकारेश्वर है या इधर पन्ना है, इनको मिलाकर के भी north to south, east to west ऐसे क्वेश्चन बन सकते हैं। So just be ready for such questions. वो टफ क्वेश्चन होगा अगर आपने इस चीज़ का रिवीजन नहीं किया है तो। नेक्स्ट न्यूज़ है स्टूडेंट्स, ये पिंचवरम मैंग्रोव्स के रिस्पेक्ट में। तो मैंग्रोव्स आपको पता है कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। मैंग्रोव्स जो होते हैं ये जो है पानी को भी जो है एक तरीके से प्यूरिफाई करते हैं। इनफैक्ट ये अगर कभी किसी तरीके का साइक्लोन वगैरह आता है तो अपने आप में डिज़ास्टर में भी एक प्रोटेक्शन का रोल प्ले करते हैं। तो तमिलनाडु में पर्टिकुलरली ये Pichavaram mangrove newly added Ramsar site है तमिलनाडु स्टेट के लिए। ये इसका लोकेशन हो गया तमिलनाडु के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो ये याद रखना है, ये एक मैंग्रोव रिलेटेड न्यूज़ है।
लास्ट इसमें टॉपिक है that is Changtang cold desert wildlife sanctuary. ये न्यूज़ में इसलिए था, पहली बात तो ये कहाँ है, लद्दाख में है। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि अभी साइंस एंड टेक्नोलॉजी के रिस्पेक्ट में, अ, यहाँ पे डिपार्टमेंट ने अनाउंसमेंट करी है कि एक dark sky, first dark sky reserve यहाँ पर बनाया जाएगा एट हेनले इन लद्दाख, और वो फिर ऐसे टेलीस्कोप्स वहाँ पे लगाए जाएंगे जो, अ, बहुत जो है, जो भी, अ, टेरेस्ट्रियल ऑब्जेक्ट्स हैं उनको व्यू किया जा सके, उनको देखा जा सके और किसी भी तरीके की आर्टिफिशियल लाइट की इंटरफेरेंस वहाँ पर नहीं हो। क्लियर? तो इसलिए ये न्यूज़ में था, तो डेफिनेटली ये फर्स्ट डार्क स्काई रिजर्व यहाँ बनाया गया है, याद रखिएगा, और अपने आप में ये कोल्ड डेजर्ट है लद्दाख में। तो ये थी कुछ न्यूज़ स्टूडेंट्स जो आपके, अ, पर्टिकुलर, अ, प्लेसेस थी जो न्यूज़ में थी और इंपॉर्टेंट प्लेसेस हैं ये। अ, सिर्फ इतना ही नहीं और भी प्लेसेस हो सकती हैं, लेकिन मैंने फिर भी लिमिटेड जो हो सकती हैं वो मैंने आपको पढ़ा दी हैं। इसके रिस्पेक्ट में भी कुछ भी, कुछ भी रिलेटेड क्वेश्चन बनता है तो वो आप अटेम्प्ट करिए, ठीक है। Good wishes to you students, best of luck.